नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, Rajasthan University जयपुर के सेमेस्टर एग्जाम 2023 का आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं, यानी फॉर्म भरकर आपको दिखाने वाला हूं। और इसी के साथ साथ फॉर्म को लेके कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं वो भी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको भी आवेदन फॉर्म भरना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार है ऑल ओवर इंडिया के अंदर सेमेस्टर प्रणाली है वो लागू हो गई है। तो ऐसे में Rajasthan University जयपुर के द्वारा भी सेमेस्टर 2023 के एग्जाम फॉर्म भरवाना है वो शुरू कर दिए हैं और इसका नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया। देखिए, अभी तक सेमेस्टर का आवेदन फॉर्म भरने की जो डेट है वो 4 नवंबर 2023 से लेके 4 दिसंबर 2023 तक है विदाउट फीस के। और यहाँ पे 100 रुपये अतिरिक्त देके यहाँ पे जो डेट रहेगी वो 5 दिसंबर से लेके 8 दिसंबर 2023 तक है। तो लास्ट डेट का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। अब आवेदन फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले आपको इनकी जो एग्जाम की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आपको जाना पड़ेगा, जिसका जो URL है वो है uniraj.org। देखिए, इनकी दो वेबसाइट है, मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। एक तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है uniraj.ac.in और दूसरी है एग्जाम की .org वाली। तो आपको .org वाली वेबसाइट पे आना है। यहाँ पर आओगे तो इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन है वो मिल जाएगा, फिल सेमेस्टर एग्जाम फॉर्म। ठीक है, तो ये नया लिंक है, इनके द्वारा क्रिएट है वो किया गया है। इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस लिंक पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो इस तरह का एक नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले यहाँ पे तो देखिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। देखिए, आपने अभी तक Rajasthan University की साइट के ऊपर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है पहली बार। ठीक है, अगर आप पहले से ही यहाँ पे रजिस्टर कर चुके हो तो आपको दोबारा रजिस्टर करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर अपनी आईडी डालिएगा और पासवर्ड डालिएगा और लॉगिन कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए, रजिस्ट्रेशन करने से पहले आपको जानकारी मैं देना चाहूंगा। देखिए, आपने अभी तक ABC ID नहीं बनाई है तो ABC ID बनाना जरूरी है, क्योंकि इसके बगैर आप आवेदन फॉर्म ही नहीं भर पाओगे। क्योंकि इस बार ऑल ओवर इंडिया के अंदर कॉलेज वाले जो स्टूडेंट हैं उनके लिए ABCD जो आईडी कार्ड है वो लागू कर दिया है, कंपलसरी कर दिया है। हालांकि ये स्कूल के लिए भी है, लेकिन स्कूल के लिए अगले साल से ये लागू होने वाला है। अगर आपको ABCD के बारे में अधिक जानकारी नहीं है, आपको नहीं पता है ये कैसे बनाया जाता है, तो इसके लिए हमारी अलग से वीडियो है। आप YouTube पे जाके सर्च कीजिएगा ABCD ID Rajguru ji, तो देखिए आपके सामने हमारी इस प्रकार की ये वीडियो है वो आ जाएंगे। देखिए, ये मैं ही हूं, आपको मैं बता देता हूं। देखिए, और संबंधित वीडियो का लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो मिल जाएगा। हमारे दूसरे चैनल पर आप विजिट कर सकते हैं जिसका नाम है राजगुरुजी एडू, जहां पे आपको कंपटीशन से संबंधित जानकारी है वो समय समय पे मिलती रहेगी। और इसके अलावा हमारा जो मेन चैनल है उसका नाम है राजगुरुजी, जिस पर देखिए अभी तक 1 लाख से अधिक सब्सक्राइबर हो चुके हैं। आपका प्यार और सपोर्ट ही है।
और इसके अलावा यदि आपको नहीं पता है कि ABCD card के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है तो इसके लिए हमारे इसी चैनल पर विजिट कर सकते हैं या यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं ABCD ID ज्ञान कामना। तो देखिए आपके सामने हमारी ये वीडियो आ जाएगी, ये वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद आपको आवेदन फॉर्म भरना है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मैं न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहा हूं। जैसे आप न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करोगे तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपसे ABCD ID वो मांगी जाएगी। तो आपको यहाँ पे ABCD ID डालना है और गेट ABC ID detail वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से है आपकी डिटेल है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए आपका नाम आ गया है, पिता का नाम यहाँ पे नहीं आ रहा है तो आप अपने पिता का नाम है यहाँ पे मैनुअली है वो यहाँ पे लिख दीजिएगा और फिर आपकी जो माता का नाम है वो यहाँ पे है वो लिख दीजिएगा। ठीक है, इस तरह से। इसके बाद यहाँ पे आपकी जो DOB है वो लिख दीजिएगा, कितनी DOB है आप अपनी आवश्यकता के अनुसार है सही तरीके से वो लिख दीजिएगा। ठीक है, जेंडर क्या है, फिर आपका मोबाइल नंबर क्या है वो मोबाइल नंबर भी आपको यहाँ पे लिख देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर लिख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपकी जो मेल आईडी है वो मेल आईडी भी आपको यहाँ पे लिख देना है। तो ये भी मैं जल्दी से यहाँ पे है वो लिख देता हूँ। ठीक है, सही सही लिखना है आपको। और एक बात का खास तौर पे ध्यान रखना है, जानकारी आपको वही भरनी है जो आप रेगुलर जिस पे अपडेट रहते हैं, जैसे आपका मोबाइल नंबर है, आपकी मेल आईडी। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आपका जो आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे डालना है। तो चलिए मैं आधार कार्ड नंबर भी है वो जल्दी से डाल देता हूँ। इसके बाद आपकी जो फोटो है वो यहाँ पे अपलोड करनी है। फोटो के लिए आपको ब्राउज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना और जहां पर आपकी फोटो है यहाँ से उसको सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। तो ये हमारी फोटो है, इसको मैंने यहाँ से सिलेक्ट कर लिया। अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे एक एरर आ चुका है, बोल रहा है कि वो रॉन्ग एक्सटेंशन, फाइल का एक्सटेंशन है वो सही नहीं है। यहाँ पे आपकी जो फोटो है और सिग्नेचर है वो केवल जिप फाइल के अंदर आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे हमारी दूसरी जो फोटो है जिप के अंदर भी है, इसको मैं आपको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ। ये है देखिएगा, देखिए अब की बार ये हो चुकी है, एरर यहाँ पे नहीं आया। और इसी तरह से हमारा जो सिग्नेचर है जिप वाला ये मैं यहाँ पे है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों अगर आपके सामने भी इस प्रकार की समस्या आ रही है, आपकी फोटो JPG की है, अगर आप उसे GIF में कन्वर्ट करना चाहते हो तो देखिए बहुत सारी ऑनलाइन आपको फ्री वाली वेबसाइट मिल जाएंगी। यहाँ पे आप गूगल पे जाके सर्च कीजिएगा PNG to zip, तो बहुत सारी वेबसाइट आ जाएंगी। इन वेबसाइट पे विजिट कीजिएगा और आप अपनी फाइल है यहाँ से कन्वर्ट है वो कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए इतना काम करने के बाद यहाँ पे देखिए लास्ट में आपको बॉक्स मिलेगा, इस पर आपको यहाँ पे टिक लगाना है। उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है, लेकिन सबमिट पे क्लिक करने से पहले एक बार आप अपनी जानकारी है वो चेक कर लीजिएगा कि आपने ऊपर जो डेटा भरा है वो सही है या फिर गलत है। इसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए ABC ID के थ्रू आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और आपके सामने यहाँ पे देखिए एप्लीकेशन नंबर आ जाएंगे। इन एप्लीकेशन नंबर को आपको संभाल के रखना है। मैं यहाँ से इसको कॉपी है वो कर लेता हूँ।
ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ चुका है। इसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो आपके मोबाइल नंबर पे आया है, तो पासवर्ड डाल दीजिएगा। और वैसे आपका जो पासवर्ड बाय डिफॉल्ट होगा वो आपका मोबाइल नंबर होगा, तो यहाँ पे मोबाइल नंबर है वो डाल दीजिएगा। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो ऐसे में आप अपनी आईडी के अंदर लॉगिन हो जाओगे। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। सबसे ऊपर आपको फिल एग्जाम फॉर्म का ऑप्शन मिलेगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। और इसके बाद सबसे पहले यहाँ से आपकी कैटेगरी वो सिलेक्ट करनी है। अगर आप रेगुलर स्टूडेंट हो तो इसे कीजिएगा, अगर आप एक्स स्टूडेंट हो तो आप इसे सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे रेगुलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, हालांकि दोनों में फॉर्म की प्रोसेस एक जैसी है। इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए आपको सेमेस्टर है वो सिलेक्ट करना है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट ये सेमेस्टर है। इसके बाद आगे आपकी क्लास और फैकल्टी है वो सिलेक्ट कर लेनी है कि आप कौन से सेमेस्टर के लिए आवेदन फॉर्म है वो भरने जा रहे हैं। तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार सेमेस्टर को है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे फर्स्ट को है वो सिलेक्ट कर रहा हूँ। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको अपनी जो क्लास है वो सिलेक्ट है वो करनी है। कुछ इस तरह से क्लास का नाम आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा, देखिए फिलहाल यहाँ पे Rajasthan University के द्वारा जो स्नातकोत्तर है यानी MA, MSc, MCom के आवेदन फॉर्म है फिलहाल भरवाए जा रहे हैं। और यहाँ पे जो स्नातक है यानी BA, BSc, BCom के आवेदन फॉर्म में फिलहाल शुरू नहीं हुए हैं और जल्द ही वो शुरू हो जाएंगे। तो ऐसे में देखिए दोनों में जो फॉर्म भरने की जो प्रोसेस है वो एक जैसी है। कहीं आप ये मत सोचना ये तो स्नातकोत्तर के लिए आवेदन फॉर्म है, ये मेरे काम का नहीं। बस यहाँ पे फर्क पड़ेगा सिर्फ सब्जेक्ट का, तो सब्जेक्ट को आप सही तरीके से है वो फिल कर दीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे देखिए ये है सिलेक्ट कर रहा हूँ MA, MSc वाला, ठीक है। जियोग्राफी को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे कॉलेज आपको सिलेक्ट करनी है। तो जो भी कॉलेज है उसी अनुसार आपको यहाँ पे है कॉलेज का नाम है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा, जो कि जयपुर की है, ठीक है। इसके बाद फिल एग्जाम फॉर्म 2024 वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपकी डिटेल कुछ इस तरह से आ जाएगी। अब सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका जो नाम है जो आपने रजिस्ट्रेशन के समय डाला था यहाँ पे इंग्लिश में आ चुका है, लेकिन इसके साथ साथ यहाँ पे आपको हिंदी में भी है वो लिखना पड़ेगा। और हिंदी में लिखने के लिए साधारणतः कीबोर्ड में आप की दबाएगा, जैसे आप अपने हिंदी के अंदर इंग्लिश लिखते हैं ना, उसी तरह से आपको यहाँ पे दबाना है तो हिंदी में नाम लिख जाएगा। जैसे मैं कीबोर्ड से सीधा विजेंद्र सिंह लिख रहा हूं तो यहाँ पे नाम है वो लिखा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए मेरे सामने एक प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे विजेंद्र सिंह है, ठीक है, तो वो विजेंद्र सिंह नाम है वो सही नहीं आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे देखिएगा SIN भी करता हूं तो भी नहीं आ रहा है, SI है भी कर रहा हूं तो भी नहीं आ रहा है। यहाँ पे देखिए अनुस्वार की थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। अगर आपके सामने भी इस प्रकार की अनुस्वार की दिक्कत आ रही है, कंप्यूटर से यदि आप फॉर्म भर रहे हो तो यहाँ पे देखिए जो गूगल इनपुट है, गूगल इनपुट की मदद से है आप यहाँ पे सही नाम है वो लिख सकते हो, कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने पहले से गूगल इनपुट को है यहाँ पे है इंस्टॉल कर रखा है, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ। अब मैं यहाँ पे देखिए सीधा सिंह लिखूंगा तो देखिए इस तरह से लिखने को है वो आ जाएगा। इसको मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। और इसी तरह से आपको अपने पिता का नाम है हिंदी में लिखना है, हालांकि मैं पहले से यहाँ पे लिख चुका हूँ, ठीक है। चलिए इसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे है वो क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपकी डिटेल फिर से एक बार कुछ इस तरह से है वो देखने को मिल जाएगी। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए आपकी जो जाति है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, SC ST OBC। उसके बाद आपका जेंडर कौन सा है सिलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आपकी कैटेगरी कौन सी है, अगर आप में कोई शारीरिक विकलांगता का दोष है तब आपको ये कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, अन्यथा आपको यहाँ पे नन पे है वो क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी जो भी जन्म तिथि है वो जन्म तिथि यहाँ से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। और यहाँ पे आपका जो मंथ है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा, डे कौन सा है वो डे भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आगे आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है क्या आप इस यूनिवर्सिटी में पहले से नामांकित हैं, यानी आपके पास पहले से इनरोलमेंट नंबर है क्या, तो येस कीजिएगा। येस करोगे तो आपको इनरोलमेंट नंबर और ईयर है वो आपसे पूछेगा, नो करोगे तो कोई जानकारी आपसे नहीं पूछेगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए प्रश्न पत्र की माध्यम यहाँ पे पूछा गया है भाषा का, हिंदी और इंग्लिश, जिस प्रकार का प्रश्न पत्र आप लेना चाहते हैं लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। धर्म को आप यहाँ से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। आपकी जो नेशनलिटी है बाय डिफॉल्ट इंडियन ही है तो इंडियन आपको सिलेक्ट करना है। चलिए इसके बाद आगे यहाँ पे आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो पूरा लिखना है, सही सही लिखना है, ठीक है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है, पिन कोड और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। चलिए इसके बाद यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर 12 में आपसे यहाँ पे पूछा गया है कि have you appeared in the exam of this university last year, क्या आपने लास्ट ईयर है कोई भी एग्जाम इस यूनिवर्सिटी में बैठे हैं क्या नहीं, तो ये सुनो में आपको यहाँ पे जवाब देना है जो आप पे लागू हो रहा है, ठीक है। इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर 13 में पूछा गया है क्या आपने इस यूनिवर्सिटी से माइग्रेशन निकलवा लिया है, तो ये सुनो में आपको जवाब देना है, ठीक है। अगर आपने निकलवाया है, मान लीजिए पहले आपने इस यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ाई की थी, उसके बाद किसी दूसरी यूनिवर्सिटी में आप चले गए या दूसरे स्टेट में आप चले गए, उसके लिए आपको माइग्रेशन की आवश्यकता हो गई, आपने निकलवा लिया और फिर से इसी यूनिवर्सिटी के अंदर आप आगे की पढ़ाई जारी करना चाह रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको यहाँ पे येस करना पड़ेगा, अन्यथा आपको यहाँ पे नो करना, ठीक है। चलिए इसके बाद आगे यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर 14 में आपको अपनी एजुकेशन की जानकारी देनी है। कक्षा 10वीं और 12वीं और कॉलेज की जानकारी आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। सबसे पहले कक्षा 10वीं की है तो बोर्ड कौन सा है यहाँ से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। इसके बाद आपका रोल नंबर क्या है वो लिखिएगा, क्लास कौन सी है तो 10th लिख दीजिएगा, और मुख्य परीक्षा कौन सी परीक्षा में आप यहाँ पे पास हुए थे, मेन या सप्लीमेंट्री जो भी है, दो ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। साल को सिलेक्ट कर लीजिएगा, टोटल नंबर आपने कितने प्राप्त किए थे, टोटल पूर्णांक कितने का था वो आपको यहाँ पे डालना है, रिजल्ट आपका कैसा था, पास थे या फिर आपको सप्लीमेंट्री आई थी, ठीक है। तो उसी हिसाब से यहाँ पे देखिए आपको कक्षा 12वीं और कॉलेज की डिटेल आपको यहाँ पे डालना है। इसके बाद आगे यहाँ पे पूछा गया है degree after third year exam, आपने थर्ड ईयर की एग्जाम देने के बाद कोई डिग्री कोर्स किया है क्या, तो आपको येस नो में आपको यहाँ पे जवाब देना है, ठीक है। तो मेरे केस में मैं इसे नो कर रहा हूं। चलिए इसके बाद आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी आपके सब्जेक्ट, तो यहाँ पे देखिए आपको केवल ऑप्शनल सब्जेक्ट वो देखने को मिलेंगे, हालांकि कंपलसरी सब्जेक्ट भी होते हैं, कंपलसरी सब्जेक्ट तो ऑटोमेटिक ही आ जाएंगे, यूं समझ लीजिएगा आप, ठीक है। तो यहाँ पे कंपलसरी सब्जेक्ट भरने की आपको कोई आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर केवल आपको ऑप्शनल सब्जेक्ट भरना है। देखिए सभी सब्जेक्ट के आगे यहाँ पे ऑप्शनल ऑप्शन है वो लिखा हुआ।
अब दोस्तों यहाँ पे प्रत्येक सब्जेक्ट के आगे यहाँ पे देखिए चेक बॉक्स है वो लिखा हुआ है, जो भी आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं वो सब्जेक्ट आप यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जानकारी बताना चाहूंगा, देखिए हमने फॉर्म के शुरुआत के अंदर जियोग्राफी है वो सिलेक्ट किया था, तो इसलिए यहाँ पे जियोग्राफी से रिलेटेड जो भी सब्जेक्ट है उनके नाम यहाँ पे फिलहाल दिखाई दे रहे हैं। अगर आपकी अलग स्ट्रीम है, अलग सब्जेक्ट आपने सिलेक्ट किया तो उसी अनुसार आपको यहाँ पे सब्जेक्ट है वो दिखाई देंगे। तो यहाँ पे मेरे सब्जेक्ट को देख के आपको कतई कंफ्यूजन नहीं होना है। तो मैं ये लगातार वाले 5 सब्जेक्ट हैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूं। इसके बाद आगे यहाँ पे पूछा गया है कि आपके खिलाफ यूनिवर्सिटी में कोई केस बना हुआ है क्या कभी, तो ये नो में आपको जवाब देना है। आगे डेट ऑफ एडमिशन आपको यहाँ पे डालनी है कि आपका एडमिशन कब हुआ, तो साल आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है, तो 23 करना है। मंथ कौन सा था आप अपने आवश्यकता के अनुसार कर लीजिएगा, डेट कौन सी थी। इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो देखिए आपका फॉर्म का प्रीव्यू है कुछ इस तरह से आपको है वो दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए एक तो चालान बन के है वो आ चुका है, यहाँ पे टोटल फीस है आपको देखने को मिल जाएगी। ये जो फीस है आपको जमा करवानी है और फीस जमा करवाने के लिए आपके पास देखिए दो ऑप्शन है, एक तो है मेक पेमेंट, एक है प्रिंट इनवॉइस। अगर आप ऑनलाइन भुगतान करना चाहते हो तो मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर आप ऑफलाइन भुगतान करवाना चाहते हो यानी ई मित्र की मदद से जमा करवाना चाहते हो तो प्रिंट इनवॉइस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। लेकिन दोस्तों आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, यदि आपका आवेदन फॉर्म भरते समय किसी प्रकार की कोई गलती रह गई है, अब आपको यहाँ पे पता चला है, तो फिलहाल आपको यहाँ पे इसको लेके पेमेंट नहीं करना है। आप दोबारा है शुरू से एक नया आवेदन फॉर्म है वो भर सकते हैं, ठीक है, अन्यथा आपके सामने समस्या वो आ सकती है। तो यहाँ पे प्रिंट इनवॉइस पे मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे अपन इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इस तरह की इनवॉइस बन के वो आ चुकी है और यहाँ पे मैं इसको PDF के अंदर है कहीं पर भी अपने पीसी के अंदर वो सेव कर लेता हूँ भविष्य के लिए, ठीक है। चलिए मैंने यहाँ पे इसको सेव कर लिया, यह हमारा काम है वो कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देखिए मेक ए पेमेंट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी देखिए आपके सामने है ऑनलाइन पेमेंट करने के कई मोड आ जाएंगे। नेट बैंकिंग है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, यूपीआई है। यूपीआई का मतलब यहाँ पे अगर आपके पास गूगल पे, फोन पे वगैरह वगैरह है तो उनके माध्यम से भी आप अपना पेमेंट है वो कर सकते हो। पेमेंट सक्सेसफुली होने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक चालान नंबर है वो मिलेगा, जो चालान नंबर आपको भविष्य के लिए सुरक्षित है वो रखना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका फॉर्म प्रिंट करने के लिए ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, उसे आप डाउनलोड कर सकते हो और ये इनवॉइस है वो भी आप प्रिंट कर सकते हो। पहले वाले ऑप्शन आपको मिला था वहां पे प्रिंट इनवॉइस का, तो उस माध्यम से है आप अपनी इनवॉइस भी है वो कर सकते हो। हालांकि फिलहाल ये पूरा फॉर्म नहीं है, ठीक है। अब इतना काम करने के बाद जब आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाता है तो आपको पीछे आना। हालांकि देखिए फिलहाल मैं यहाँ पे कोई भी पेमेंट वो नहीं कर रहा हूँ, एक बार मैं पीछे आता हूँ यहाँ पे और देखिए वैसे तो पीछे आया नहीं जाएगा क्योंकि देखिए पेज है वो एक्सपायर हो जाएगा। मैं फिर से यहाँ पे अपनी आईडी में लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करने के बाद फिर से यहाँ पे आपको फिल एग्जाम फॉर्म का ऑप्शन वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको डिटेल भरनी नहीं है अब की बार। अगर आप अपना आवेदन फॉर्म प्रिंट करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए रीप्रिंट एग्जाम फॉर्म 2024, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको फॉर्म नंबर है, आपके चालान नंबर है, वो आपको यहाँ पे डाल देने हैं। उसके बाद प्रिंट एग्जाम फॉर्म 2024 है आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे यदि आपका चालान नंबर, आपका रेफरेंस नंबर, आपके एप्लीकेशन नंबर सही होंगे तो यहाँ पे वो प्रिंट हो जाएगा, अन्यथा ये प्रिंट नहीं होगा। हालांकि मेरे द्वारा यहाँ पे देखिए गलत जानकारी है वो भरी गई है। तो देखिए फॉर्म भरने की प्रोसेस यही है। इसके अलावा आवेदन फॉर्म भरते समय आपके सामने किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, आपकी मदद करने में मुझे खुशी होगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।